हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे आइसबर्ग ऑफ द डिजीज़ के बारे में। तो आइसबर्ग ऑफ द डिजीज़ क्या होती है? जैसे कि हम अगर आइस के टुकड़े को लें, आइस क्यूब को लें और नॉर्मल बाल्टी में डाल दें, तो हम देख कौन सा पाते हैं? जो ऊपर का पार्ट होता है हमें वही दिखता है, अंदर जो 90% पार्ट होता है वो हमें नहीं दिखता है। तो आइसबर्ग ऑफ द डिजीज़ में भी यही बोला जाता है कि जब सिम्टम्स आते हैं तो फिजिशियन क्या देखता है, जो उसको सिम्टोमेटिक प्रॉब्लम समझ में आ रही है, सिम्टम ही दिख रहा है, लेकिन प्री सिम्टोमेटिक डिजीज जो है वो हमें दिख ही नहीं रही है, वो हमें फिजिशियन देख नहीं पा रहा है। तो इससे समस्या क्या होती है कि जैसे कैंसर वगैरह के जो केसेस होते हैं, अगर सिम्टम शुरू में ही आ गया तब तो वो ईजिली क्योरेबल होते हैं, लेकिन हमें दिखता कब है? प्री सिम्टोमेटिक फेज जब गुजर जाता है, यानी 90% जब प्रॉब्लम्स आगे बढ़ जाती हैं, तो जब सिम्टम आने शुरू होते हैं तो हमें वही दिखता है और हम उसी को प्रयास करते हैं कि ठीक किया जाए। ठीक है, तो इसी को बोला जाता है आइसबर्ग ऑफ द डिजीज़. वैसे ही कम्युनिटी मेडिसिन का जो है एक स्मॉल क्वेश्चन 5 नंबर का आता है। तो यहाँ पे अगर देखें हम तो फिजिशियन को एक अपरेंट लाइन है, उसके ऊपर सिम्टम आ रहा है जो हमें दिख रहा है, और अपरेंट लाइन के जो नीचे है जो फिजिशियन को नहीं दिख रहा है। तो इसमें यही चीज़ दिया हुआ है। ठीक है, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।